हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं शेयर कर रही हूँ mango इंस्टेंट डेजर्ट जो 15 मिनट में बनकर रेडी हो जाता है। दो कप दूध से ही बन जाता है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही यमी बनता है ये mango dessert. आप इसे ज़रूर ट्राई करना। गर्मियों में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। ठंडा ठंडा आप इसे ज़रूर ट्राई करना। तो सबसे पहले हमने दो कप दूध ले लेना है। तो यहाँ पर आप दो कप दूध ले लीजिए, उसे बॉईल कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने एक पैन में दूध ले लिया है, उसे बॉईल कर लेंगे। यहाँ पर वन फोर्थ कप हमने चीनी ऐड की है। अब यहाँ पर मैं two tablespoon custard powder add करूँगी। तो अब अब हम इसमें ठंडा मिल्क ऐड करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर दूध भी अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। तो अब हम इसमें कस्टर्ड जो हमने मिक्स करके रखा था ठंडे दूध में, वो ऐड कर देंगे। तो इसे हम चलाते रहेंगे, इसमें लम्स नहीं आना चाहिए। तो कस्टर्ड हमारा यहाँ पर तैयार कर लेंगे हम। तो पाँच मिनट हम इसे फुल फ्लेम पे अच्छी तरह से पका लेंगे। तो ये देखिए इसकी कच्ची स्मेल भी हट जाएँगी और यहाँ पर कस्टर्ड रेडी हो गया। उसे अब हम दो तीन उबाल लेने के बाद गैस बंद कर देंगे और उसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर हमने दो mango ले लिए हैं। तो आप इसे फ्रीज़ करके भी ले सकते हैं, ऐसे भी ले सकते हैं। इसकी प्यूरी बना ली है हमने, इसके छिलके उतार के। अब हम इसमें जो ठंडा कस्टर्ड है वो इसे इसमें ऐड कर देंगे mango प्यूरी में और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर देंगे कस्टर्ड के साथ। अगर आपके mango खट्टे हैं तो उसमें आप चीनी ज़रूर ऐड करें, मीठा आप यहाँ पर टेस्ट कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें कंडेंस मिल्क भी ऐड कर सकते हैं वन फोर्थ कप। और आप यहाँ पर टेस्ट कर लीजिए, मीठा आपको जितना भी पसंद है। अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश क्रीम या फ्रेश मलाई है तो आप वो भी यहाँ पर मिक्स कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने फ्रेश क्रीम ऐड कर दिया है वन फोर्थ कप। अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप टेस्ट करके देख सकते हैं मीठा आपको कितना रखना है। यहाँ पर मैंने ये टूटी फूटी वाली ब्रेड ले ली है, ये देखिए। तो यहाँ पर आप सादी वाली ब्रेड भी ले सकते हैं और ये ब्रेड से भी बहुत ही अच्छा लगता है और सादी वाली ब्रेड से भी ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर मैंने ये टूटी फूटी वाली ब्रेड के साइड निकाल दिए हैं और इस तरह से स्लाइसेस रख दिए हैं हमने एक लेयर। और इसके ऊपर हमने ये जो पुडिंग का ये जो हमने बनाया है मिश्रण, ये हम इसमें ऐड कर देंगे इस तरह से। ये देखिए, अच्छी तरह से हमने इसमें mango का जो हमने बनाया है कस्टर्ड, ये हमने इसमें ऐड कर दिया है। और ऊपर से हम इस तरह से कटे हुए mango ऐड कर देंगे और फिर से हम ब्रेड की स्लाइसेस रख देंगे इस तरह से, दूसरी लेयर रख देंगे। बहुत ही यमी बनता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करना ये रेसिपी। बहुत ही सिंपल है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो इस तरह से हम mango कस्टर्ड ऊपर से ऐड कर देंगे। क्रीमी सा बहुत ही टेस्टी है ये। और इस तरह से हम mango इस तरह से इसमें कटे हुए इसमें इस तरह से सजा देंगे। ये देखिए, आप चाहें तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स भी कटे हुए ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे वो पसंद नहीं है ज़्यादा। तो जो फ्रूट mango वाला है वही मुझे ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर अब मैं फ़्रेश क्रीम ऐड कर दूँगी ऊपर से और इसे हम फ्रिज में रख देंगे ठंडा होने के लिए। और फिर ठंडा होने के बाद इसे आप दो घंटे बाद आप इसे खा सकते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाता है, लेकिन ठंडा करके खाने से बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है और अच्छी तरह से ये सेट हो गया है। ये देखिए, इसे मैं अलट पलट करके देख रही हूँ। ये देखिए कितनी अच्छे से सेट हुआ है ये, बहुत ही टेस्टी यम बनता है ये। तो अब मैं इसकी स्लाइस निकाल के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी से ये सेट हुआ है, बहुत ही अच्छी तरह से ये बन गया है इंस्टेंट mango dessert. तो ये देखिए बहुत ही यम बना है। ये देखिए आप, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही लजीज बना था। तो यमी बना था ये। आप एक बार ये ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बना है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। Thanks for watching. खुदा हाफिज़।